नमस्कार दोस्तों, मैं ajay singh आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा मैथ के कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे, जो दोस्तों बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, जो परीक्षाओं में रिपीट करते हैं और जिन प्रश्नों को दोस्तों सॉल्व करने में आपको ज़्यादा टाइम लगता है, उन प्रश्नों को दोस्तों इस वीडियो में शामिल किया हूँ। और उन सभी प्रश्नों को दोस्तों सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन सभी प्रश्नों को बिना पेन उठाए सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। तो आइए दोस्तों देखते हैं मैथ के कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रश्न हमेशा दोस्तों पूछा जाता है। और इस टाइप के प्रश्न आए तो दोस्तों आप कैसे सॉल्व करेंगे बिना पेन उठाए। देखिए दोस्तों, प्रश्न कह रहा है ए, बी तथा सी किसी कार्य को क्रमशः पाँच, दस तथा पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए, बी तथा सी ने साथ मिलकर उस कार्य को पूरा करने के लिए आठ हजार आठ सौ रुपये लिए। बी का हिस्सा रुपए में कितना होगा? ठीक है, इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि बी का हिस्सा पूछ लिया है ये कितने रुपए में दोस्तों, आठ हजार आठ सौ रुपए में, या ए का हिस्सा पूछ सकता है, या सी का हिस्सा पूछ सकता है, या ए बी का, या बी सी का, या ए सी का। ठीक है, इस टाइप से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इस टाइप के प्रश्नों को अगर जो मैं आपको बताऊं सॉल्व करने के लिए, अगर जो आप लगाएंगे दोस्तों तो बेसिक से लगाएंगे तो कैसे लगाएंगे, ए का एक दिन का काम क्या होगा एक बटा पाँच, बी का एक दिन का काम एक बटा दस, सी का एक दिन का काम क्या होगा एक बटा पंद्रह, और ए बी सी के मजदूरी का अनुपात लेंगे एक बटा पाँच, रेशियो करेंगे अनुपात एक बटा दस अनुपात एक बटा पंद्रह, फिर क्या करते हैं एलसीएम लेते हैं, फिर रेशियो निकालते हैं। ठीक है, उसके बाद बी का हिस्सा निकालेंगे। इतना सब दोस्तों आपको करने की जरूरत नहीं है ना, आप इसको एक्स मान के सॉल्व करेंगे। इस टाइप के दोस्तों प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए मैं आपको बहुत ही आसान तरीका समझा रहा हूं, समझिएगा कैसे सॉल्व किया जाता है। प्रश्न को एक बार समझिएगा। प्रश्न कह रहा है ए, बी तथा सी किसी कार्य को क्रमशः पांच, दस तथा पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए, बी तथा सी ने साथ मिलकर उस कार्य को पूरा करने के लिए आठ हजार आठ सौ रुपए लिए। बी का हिस्सा के रुपए में कितना होगा, ये चीज पूछ रहा है। जब इस टाइप के दोस्तों प्रश्न आए तो आप क्या करेंगे, जितने दिनों में ये काम करते हैं यानी कि पांच, दस, पंद्रह, क्रमशः कितने दिनों में कर रहे हैं, पांच, दस और पंद्रह, इतने दिनों में कर रहे हैं। इन्हीं दोस्तों दिनों का हम क्या करते हैं, एलसीएम लेंगे। एलसीएम निकालना आपको दोस्तों बेसिक वाले चैनल पे बता चुका हूं। ठीक है, एलसीएम कैसे निकाला जाता है। तो पांच, दस और पंद्रह का एलसीएम क्या होगा दोस्तों, पांच और दस और कौन क्या है दोस्तों, पंद्रह, पांच, दस, पंद्रह। इसका दोस्तों एलसीएम क्या होगा, एलसीएम इसका दोस्तों हो जाएगा तीस। एलसीएम दोस्तों इसका क्या होगा, तीस इसका एलसीएम हो जाएगा। जब दोस्तों इसका आप एलसीएम निकाल लेंगे, देखिएगा हम क्या निकाल रहे हैं, ए बी सी के मजदूरी का अनुपात डायरेक्ट निकाल लेंगे इसे। जब आप एलसीएम निकाल लेंगे तो अब क्या करेंगे दोस्तों, इसी दोस्तों एलसीएम क्या आया है तीस, एक बार समझिएगा एलसीएम इसका क्या आया है दोस्तों, तीस इसका एलसीएम आया है।
इसी तीस को दोस्तों हम पाँच से भाग करेंगे, ठीक है, पाँच से भाग करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, पाँच से जब भाग करेंगे तो ए के मजदूरी का अनुपात आएगा। तो कितने बार में जाएगा, तीस, पाँच से कटेगा तो पाँच छह के तीस हो जाएगा, यानी कि रेशियो क्या हो जाएगा, छः, छः अनुपाते। और फिर दस से भाग करेंगे तीस को तो कितने बार में जाएगा, तीन, दस तिहाई तीस होता है, तीन। और फिर पंद्रह से दोस्तों भाग करेंगे तो क्या आएगा, पंद्रह दूना का तीस। ये दोस्तों जो आया है आपका छः तीन दो, यानी कि छः अनुपाते तीन अनुपाते दो, ये क्या आ गया दोस्तों, ए बी सी के मजदूरी का अनुपात आया है। किसके मजदूरी का अनुपात आया दोस्तों, ए बी सी के मजदूरी का अनुपात, डायरेक्ट मजदूरी का अनुपात दोस्तों आ जाता है। बस एलसीएम लेके आप क्या करेंगे, भाग दे देंगे, तुरंत इसका इतना आ जाएगा। अब क्या करना है दोस्तों, बी का हिस्सा पूछ रहे हैं, बी का हिस्सा रुपए में कितना होगा। तो बी का दोस्तों रेशियो क्या है, ये बीच वाला बी है ना, कितने, किस रेशियो में, तीन रेशियो में। तो दोस्तों बी का हिस्सा के लिए हम क्या करेंगे, तीन बटा में क्या करेंगे, अनुपात बटा अनुपातिक योग होता है, तीन बटा में क्या करेंगे, इस छः तीन और दो को जोड़ेंगे तो छः तीन नौ और नौ दो ग्यारह, तीन बटा ग्यारह गुणे कितने रुपए में दोस्तों इसका हिस्सा चाहिए, आठ हजार आठ सौ रुपए में। तो हम लिख लेंगे आठ हजार आठ सौ रुपए। अब देखिएगा, अब अब क्या करेंगे दोस्तों, बस इसको कटा के आप छोटा करेंगे तुरंत इसका आंसर आ जाएगा। ग्यारह से अट्ठासी कट जाएगा, कितने बार में, आठ बार में, और दो जीरो है तो ग्यारह बटे अट्ठासी यानी आठ सौ बार में कट गया। आठ सौ गुणे तीन करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, आठ त्रिके चौबीस, चौबीस सौ रुपये आ जाएगा। ये दोस्तों चौबीस सौ क्या आया है, ये बी का हिस्सा आया है। चौबीस सौ दोस्तों किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा होगा। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो ये रहा दोस्तों बी का हिस्सा। अगर जो दोस्तों इसी प्रश्न में पूछ ले, देखिएगा छह तीन दो रेशियो क्या है दोस्तों, छह अनुपाते तीन अनुपाते दो, ये का हिस्सा दोस्तों पूछ ले तो क्या होगा, तीन बटा में इन तीनों का जोड़ लेंगे, तीनों को जोड़ेंगे तो क्या होगा, छह तीन नौ दो ग्यारह, सबका क्या होता है अनुपात बटा अनुपातिक होगा, गुणे क्या हो जाएगा दोस्तों अठासी सौ हो जाएगा, ठीक है, आठ हजार आठ सौ। ए का हिस्सा बस कटा लेंगे तुरंत आंसर आ जाएगा। सी का हिस्सा पूछे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, दो बटा ग्यारह गुणे अठासी सौ, ठीक है, तो इससे क्या आ जाएगा दोस्तों, सी का हिस्सा आ जाएगा। और अगर जो ए बी का पूछ ले तो छह तीन नौ बटा ग्यारह कर लेंगे, बी सी का पूछ ले तो क्या करेंगे, तीन दो पांच, पांच बटा ग्यारह गुणे अठासी सौ कर लेंगे। ए सी का पूछे तो छह दो आठ बटा ग्यारह गुणे अठासी सौ कर लेंगे, ठीक है। इस टाइप से दोस्तों प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। तो आपको करना क्या है दोस्तों, एक बार और समझिएगा, बस ये जो दिनों की संख्या दी रहती है, यानी कि इतने दिनों में कर लेते हैं, जो दिनों की संख्या दी यानी पांच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, इन्हीं का एलसीएम लेके दोस्तों इन्हीं से भाग कर देते हैं, ठीक है, भाग कर देते हैं दोस्तों तो क्या आ जाता है दोस्तों, यानी कि मजदूरी का अनुपात आ जाता है। जब मजदूरी का अनुपात आ जाए किसी का भी दोस्तों पूछे तुरंत आप क्या करेंगे दोस्तों, उसके रेशियो बटा रेशियो का अनुपात बटा अनुपातिक योग और गुणे जितना रुपए में हिस्सा निकालना उतना से गुणा कर देंगे, तुरंत आंसर आ जाएगा। इसका आंसर जैसे चौबीस सौ आ गया तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, चौबीस सौ। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के दोस्तों कभी भी आपके पेपर में प्रश्न आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन।
दूसरा क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। और दूसरा क्वेश्चन देखने से पहले आपको बता रहा हूं दोस्तों, दोस्तों आपको ये सब प्रश्न अच्छे लगते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू में ही लाइक कर दिया करिए और शेयर भी कर दिया करिए आपके पास जितने भी study ग्रुप हो, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, तो लाइक शेयर आप दोस्तों जरूर किया करिए आप और हमसे जुड़े रहिए। दोस्तों मैं उन्हीं प्रश्नों को डेली कराता हूं जो प्रश्न आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और जिन प्रश्नों में आपको ज़्यादा सॉल्व करने में टाइम लगता है, ठीक है, तो उन्हीं प्रश्नों को मैं आसान तरीके से समझाता हूँ। तो देखिएगा दोस्तों दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है। दूसरा प्रश्न कह रहा है मोहित एक मेज पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि वह उसके विक्रय मूल्य को दो सौ चालीस रुपए से कम कर देता है तो उसे पाँच परसेंट की हानि होती है। मेज का आरंभिक विक्रय मूल्य क्या था? देखिएगा दोस्तों इसमें ज्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, गलत कर देते हैं। कहां पे गलत करते हैं, लास्ट वाले लाइन को नहीं पढ़ते हैं। यहाँ लास्ट वाले लाइन में दोस्तों लिखा है मेज का आरंभिक विक्रय मूल्य क्या था, और वो निकालते क्या है दोस्तों, सीपी कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य निकाल के प्रश्न का आंसर दे देते हैं, और जो कि लास्ट में क्या होता है दोस्तों, गलत हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ दोस्तों क्रय मूल्य नहीं पूछा है, क्या पूछा है, मेज का आरंभिक विक्रय मूल्य क्या था। तो कैसे निकालेंगे इसको दोस्तों, देखिएगा आसान तरीका बता रहा हूं आपको, एक्स वाई कुछ नहीं मानना है, ठीक है। कैसे सॉल्व करना है, लाभ हानि दोस्तों मैं आपको बेसिक से बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाया हूं, ठीक है। लाभ हानि के दोस्तों प्ले लिस्ट में आप जाके देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं वहां से भी मैथ में। देखिए ये क्या कह रहा है दोस्तों, मोहित एक मेज 25 परसेंट के लाभ पर बेचता है। दोस्तों लाभ को कैसे लिखा जाता है पहले भी बताया हूं, 100 में जोड़ देते हैं, यानी कि मेज को कितने परसेंट पे बेचा है क्रय मूल्य का 125 परसेंट, यानी लाभ 25 परसेंट लाभ को क्या करेंगे 100 में जोड़ देंगे, यानी कि मेज को कितने में बेचा है दोस्तों 125 परसेंट, यानी कि लाभ पे बेचा है तो 125 परसेंट लिख देंगे। यदि वह उसके विक्रय मूल्य को 240 रुपए कम कर देता, क्या कर देता दोस्तों, 240 रुपए क्या कर देता, कम कर देता। कितना रुपए, 240 रुपए कम कर देता तो उसे 5 परसेंट की हानि होती। हानि को कैसे लिखते हैं दोस्तों, ये भी बताया हूं, हानि को 100 से घटा के, यानी कि क्रय मूल्य का अगर जो पंचानवे परसेंट पे बेचे, यानी कि 5 परसेंट की कमी पे बेचे, तो क्या हुआ है दोस्तों, उसे 240 रुपए का यानी कि हानि हो रहा है। यानी कहने का मतलब है 25 परसेंट के लाभ पर बेचता है और जब 240 रुपए कम देता है तो उसे क्या होने लगती है, 5 परसेंट की हानि होने लगती है। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पे बस आपको समझना क्या है, 125 परसेंट और पंचानवे परसेंट का अंतर क्या हो जाएगा, अंतर क्या होगा, 125 में से आप पंचानवे को घटाएंगे, 125 में से दोस्तों आप पंचानवे घटाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 30 परसेंट। यही दोस्तों 30 परसेंट, ये 30 परसेंट किसके बराबर है, 240 के। 30 परसेंट बराबर दोस्तों 240, तो एक परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, एक परसेंट बराबर कैसे निकालेंगे, दो सौ चालीस को 30 से भाग कर देंगे, यानी तीन बटे चौबीस आठ, एक परसेंट बराबर आठ रुपए, तो हंड्रेड परसेंट बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट बराबर आठ सौ रुपए। और यही क्या करते हैं दोस्तों, ज्यादातर स्टूडेंट आठ सौ रुपए आंसर देखते हैं ऑप्शन नंबर ए में और टिक करके आगे बढ़ जाते हैं, सोचते हैं सॉल्व हो गया। नहीं, यहाँ पे ये प्रश्न सॉल्व नहीं हुआ है। ये जो दोस्तों हंड्रेड परसेंट आया है, ये क्या आया है दोस्तों, ये सीपी आया है, कॉस्ट प्राइस आया है, यानी क्रय मूल्य आया है। ये क्या आया है दोस्तों, आठ सौ रुपए।
रुपए क्या आया है, क्रय मूल्य आया है। और पूछ क्या रहा है प्रश्न, मेज का आरंभिक विक्रय मूल्य क्या था, यानी मेज शुरू में कितने रुपए में बेचा जाना था। यानी कि मोहित ने एक मेज 125% के लाभ पर, यानी कि 25% के लाभ पर बेचता है। अगर जो किसी वस्तु का क्रय मूल्य आठ सौ रुपए है, हम उसको 25% लाभ पे बेचे तो आप यह कर सकते हैं एक सौ, एक सौ पच्चीस यानी कि आठ सौ गुणे एक सौ पच्चीस बटा सौ, आठ सौ का एक सौ पच्चीस परसेंट निकालेंगे। या दोस्तों आप चाहेंगे कि आठ सौ का सिर्फ पच्चीस परसेंट निकाल के आठ सौ में जोड़ दे, तो आठ सौ का दोस्तों पच्चीस परसेंट होगा क्या, आठ सौ गुणे पच्चीस बटा सौ, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, पच्चीस सौ अट्ठे क्या हो जाएगा दोस्तों, दो सौ रुपए। यानी कि क्या करता है दोस्तों, पच्चीस परसेंट लाभ क्या हो जाएगा आठ सौ का, दो सौ रुपए। तो यही दो सौ क्या करेंगे दोस्तों, आठ सौ में आप जोड़ देंगे, तो आठ सौ में दो सौ जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, एक ह-, एक हजार रुपए आ जाएगा। तो मेज का आरंभिक विक्रय मूल्य दोस्तों क्या हो जाएगा, एक हजार रुपए हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी दोस्तों प्रश्न आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। देखिएगा दोस्तों, इसको आप चाहें तो बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते थे। कैसे, यहाँ पे पच्चीस परसेंट लाभ पे बेच रहा है और पाँच, पाँच परसेंट की हानि हो रही है। कब, जब क्या हो रहा है दोस्तों, दो सौ चालीस रुपए कम में बेच रहा है। तो पच्चीस और पांच को जोड़ देंगे डायरेक्ट तो दोस्तों क्या हो जाएगा, तीस परसेंट बराबर दो सौ चालीस लिख लेंगे। तो ये एक परसेंट बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, एक परसेंट बराबर आठ रुपए हो जाएगा। तो हंड्रेड परसेंट बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, आठ सौ रुपए आ जाएगा। ये दोस्तों आठ सौ रुपए क्या आया है, क्रय मूल्य आया है। और पूछ रहा है मेज का आरंभिक विक्रय मूल्य। मेज का आरंभिक विक्रय मूल्य क्या था, पच्चीस परसेंट के लाभ पे आठ सौ का पच्चीस परसेंट निकाल के जोड़ देंगे, आठ सौ का पच्चीस परसेंट दो सौ हो जाएगा और आठ सौ में जोड़ देंगे दो सौ तो क्या हो जाएगा दोस्तों, एक हजार रुपये आ जाएगा। तो मेज का आरंभिक मूल्य क्या आ जाएगा, विक्रय मूल्य एक हजार रुपये, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो प्रश्न को दोस्तों समझिएगा और क्या करिएगा, पूरा पढ़िएगा। लास्ट में देखेंगे तो आरंभिक विक्रय मूल्य पूछे, क्रय मूल्य पूछेगा तो हम सिर्फ हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकाल देंगे, लेकिन विक्रय मूल्य पूछा है आरंभिक, वो भी पच्चीस परसेंट लाभ पे, तो पच्चीस परसेंट लाभ पे निकाल लिए तो इसका आंसर क्या आ गया दोस्तों, एक हजार आ गया। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के दोस्तों कभी भी आपके पेपर में प्रश्न आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों बता दूं दोस्तों ये Pancham Publisher की E-Book है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप रेलवे की एग्जाम देंगे, एसएससी की एग्जाम देंगे, यूपी ट्रिपल एससी की एग्जाम देंगे या अदर दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे, तो ये सभी परीक्षाओं के लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट है। क्योंकि दोस्तों इस E-Book में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं, जो प्रश्न हमेशा परीक्षाओं में रिपीट करते हैं। दोस्तों इस E-Book में आपको दस प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा प्लस दस वन लाइनर सेट मिल जाएगा। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है दोस्तों एक लाइन में क्वेश्चन, दूसरी लाइन में आंसर। इससे क्या होगा दोस्तों, आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लेंगे। दोस्तों आपके एग्जाम में एक से दो दिन का भी टाइम है तो इस E-Book को लेकर आप जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगा।
दोस्तों इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट प्रश्न दिए गए हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों Pancham Publisher ने इसकी कीमत एक सौ पचास रुपए रखी थी, लेकिन मेरे कहने पर दोस्तों ये E-Book आपको मात्र पच्चीस रुपए मिल जाएगी। इस E-Book को दोस्तों आप ले कहाँ सकते हैं, तो इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, उस लिंक के थ्रू इस E-Book को आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये E-Book है पीडीएफ नोट्स की तरह आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा, मोबाइल से ही पढ़ सकेंगे। ये मार्केट में ऑफलाइन आपको नहीं मिलेगी। अगर जो आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की दोस्तों समस्या होती है तो Pancham Publisher के दोस्तों कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। दोस्तों इस E-Book को मैं खुद देखा हूं, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं काफी इंपॉर्टेंट दिए गए हैं जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस E-Book को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसके लिए दोस्तों आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है, ना एक्स मानने की जरूरत है, ना वाई मानने की जरूरत है, ना समीकरण बनाने की जरूरत है। इस प्रश्न का दोस्तों आंसर मुझे दिख रहा है और आपको भी दिखने लगेगा जब इस प्रश्न को आप समझ जाएंगे। देखिए ये प्रश्न हमेशा पूछा जाता है, तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे। और इस प्रश्न को देखने से पहले आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप मैथ में वीक है, मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और Chapter Wise दोस्तों पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए एक चैनल बना हूं जिसका लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। दोस्तों आप उस चैनल पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, जहां पे दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूं, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूं और Chapter Wise पढ़ा रहा हूं। कुछ दिनों में दोस्तों वहां जब आपकी सारी चैप्टर समाप्त हो जाएंगी तो आप भी दोस्तों मैथ के प्रश्नों को सेकेंडों में सॉल्व करने लगेंगे, वो भी बिना पेन उठाए। मैथ में आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होती है तो उस चैनल पर जरूर जाए, जिसका लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। अब देखिए दोस्तों तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है एक पेड़ पर कुछ तोते बैठे हैं, पेड़ के नीचे बकरियां चर रही हैं। चर रही है मतलब बकरियां घास खा रही हैं, ठीक है। उनके पैरों की संख्या नब्बे और सिरों की संख्या पैंतीस हो है तो तोतों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिएगा इस टाइप के दोस्तों प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप कंफ्यूज ना होइएगा, पहले प्रश्न का कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। प्रश्न ये होता क्या है, देखिएगा यहाँ कह रहा है एक पेड़ पे कुछ तोते बैठे हैं। तोते कहने का मतलब है तोते के कितने पैर होते हैं दोस्तों, दो। तोते की जगह क्या दे सकता है दोस्तों, कबूतर दे सकता है। कबूतर के भी पैर कितने होंगे, दो। कबूतर की जगह या आपको वो भी दे सकता है, मुर्गा भी दे सकता है, ठीक है। तो मुर्गा का भी पैर कितना होता है, दो। पैर और सिर से मतलब होता है। प्रश्न कुछ भी कहे दोस्तों, आपको देखना क्या है, कॉन्सेप्ट समझिए, पैर और सिर देखना है, ठीक है। पेड़ के नीचे बकरियां चर रही हैं, बकरिया का कहने का मतलब है दोस्तों इसके पैर और सिर से। तोते का पैर होता है दो, सिर होता है एक। बकरी के पैर होते हैं कितने दोस्तों, चार। बकरी के पैर कितने होते हैं, चार। और सिर कितना होता है, एक। यानी कि दोनों में कॉमन क्या चीज है, सिर। सिर एक, एक ही होता है, एक एक ही होता है। और पैर क्या होते हैं दोस्तों, चार। बकरिया की जगह दोस्तों आपको क्या दे सकता है, गाय दे सकता है, कुत्ता दे सकता है, घोड़ा दे सकता है, और भी कोई जानवर ऊंट दे सकता है, कोई और अदर जानवर दे दे जिसके पैर होंगे चार, ठीक है। तो कुछ भी यहाँ पे कहें, तोता की जगह कुछ भी कह ले, बकरी की जगह कुछ भी, तो प्रश्न का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि कुछ भी आपको दोस्तों कहे तो आपको उसको क्या देखना है, पैर और सिर देखना है, बस ज्यादा कुछ नहीं। अब देखिएगा यह चीज समझ गए, ये चीज समझ गए होंगे। तो अब क्या कह रहा है दोस्तों, आगे प्रश्न पढ़िएगा। आगे प्रश्न कह रहा है उनके पैरों की संख्या नब्बे है।
नब्बे है मतलब कहने का मतलब है इसमें कुछ तोते हैं और कुछ बकरियां हैं, यानी कुछ के पैर दो हैं, कुछ के पैर चार हैं, और सिरों की संख्या पैंतीस है। सिरों की संख्या पैंतीस है। सिरों की संख्या दोस्तों कितना है? थर्टी फाइव, पैंतीस है। यानी कहने का मतलब है जो जीव जंतु है, यानी कि पशु पक्षी जो है ये चीज, ये कुल कितने हैं दोस्तों? पैंतीस। सिरों की संख्या जो होती है पैंतीस, ये क्या होता है? टोटल नंबर होता है, यानी कि टोटल संख्या यही है, यानी कि ये पैंतीस ही है। अब इसी में क्या है दोस्तों, कुछ क्या है, कुछ बकरी है, कुछ तोते हैं, ठीक है, पैंतीस ही टोटल है। तो और पूछ क्या रहा है, तो तोतों की संख्या ज्ञात कीजिए। किसकी संख्या पूछ रहा है? तोतों की संख्या पूछ रहा है, ठीक है, पैरट की संख्या, ठीक है। तो इसे कैसे निकालते हैं दोस्तों समझिएगा। अगर जो दोस्तों यहाँ तोतों की संख्या की जगह क्या देता, बकरियों की संख्या देता, चार पैरों वालों की संख्या देता। चार पैरों वाले को कैसे निकालते हैं देखिएगा, चार पैरों वालों की संख्या पूछता है यानी बकरियों की संख्या पूछता, तो हम क्या करते हैं दोस्तों, L by two minus H. देखिएगा फार्मूला है, इसे रटने की जरूरत नहीं है, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, समझिएगा। एल मतलब पैरों की संख्या को दो से भाग करके सिरों की संख्या निकाल देंगे, घटा देंगे, क्या आ जाएगा? चार पैरों वालों की संख्या। यानी कि पैरों की संख्या टोटल क्या है दोस्तों? नब्बे है। क्या है? नब्बे है। नब्बे को क्या करेंगे, दो से भाग कर देंगे। दो से भाग कहने का मतलब है आधा कर देंगे। और क्या करेंगे दोस्तों, सिरों की संख्या घटा देंगे। सिरों की संख्या क्या है दोस्तों? पैंतीस। इसमें से क्या करेंगे दोस्तों, पैंतीस माइनस कर देंगे। तो दो से नब्बे कितने बार में घटेगा, नब्बे का आधा क्या होगा दोस्तों, पैंतालीस। पैंतालीस में से दोस्तों पैंतीस घटेगा तो क्या होगा, पैंतालीस में से पैंतीस घटेगा तो हो जाएगा दस। दस इसका आंसर नहीं हुआ, दस इसका आंसर नहीं हुआ। दस क्या आया है दोस्तों, ये चार पैरों वाली यानी कि बकरियों की संख्या दस आया है, और टोटल संख्या क्या है दोस्तों, पैंतीस। पैंतीस में से हम दस घटाएंगे, पैंतीस में से दस घटाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस होगा। ये क्या आ रहा है दोस्तों, तोतों की संख्या पच्चीस किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। आप क्या करेंगे दोस्तों, चार पैरों वाली की संख्या निकाल के और सिरों की संख्या से घटा देंगे, तुरंत क्या आ जाएगा दोस्तों, वो आ जाएगा चार, यानी कि दो पैरों वाली तोतों की संख्या, ठीक है। तो इस टाइप के दोस्तों प्रश्न है तो आप ऐसे सॉल्व कर लीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूं इस प्रश्न को आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब देखिए दोस्तों इसको बिना पेन उठाए कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए बिना पेन उठाए सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, इसमें आप देखिएगा एक्स ओ यानी कि L by two minus H, ये सब कुछ भी नहीं आपको सोचना है। करना क्या है देखिएगा, यहाँ पे कह क्या रहा है दोस्तों, पैरों की संख्या क्या है नब्बे, इसी नब्बे का दोस्तों आधा कर देंगे। देखिएगा बिना पेन उठाए ओरल दिमाग में ही सॉल्व कर लेंगे। नब्बे का आधा दोस्तों क्या हो जाएगा, आप दिमाग में ही सोच लेंगे पैंतालीस हो जाएगा। और पैंतालीस में से इस पैंतीस को घटा देंगे, पैंतालीस में से इस पैंतीस को घटा देंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों दस। ये जो दोस्तों दस आता है ये क्या आता है, चार पैरों वालों की संख्या। बकरियों की संख्या पूछे तो दस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पूछ क्या रहा है तोतों की संख्या, टोटल कितने हैं, सिरों की संख्या ही टोटल यानी पशु पक्षियों की संख्या होती है, कुल पैंतीस है। पैंतीस में से दोस्तों दस क्या है, दस बकरियां हैं, पैंतीस पशु पक्षी हैं, यानी कि बकरी और तोते हैं, जिसमें दोस्तों दस क्या हो गए, बकरी निकल गए। दस जब बकरी निकल गए तो क्या कितने बचे तोते, पैंतीस में से आप क्या करेंगे, दस को घटा लेंगे पच्चीस। ये क्या आता है दोस्तों, ये आ जाएगा तोतों की संख्या, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए और इस टाइप के प्रश्न कभी भी आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे, वो भी बिना पेन उठाए। तो दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आए तो आप ऐसे ही सॉल्व कीजिएगा। और अगर जो दोस्तों आपको ये सारे प्रश्न अच्छे लगे हैं, समझ में आए गए हैं, तो इस वीडियो को बिना लाइक किए तो जाइएगा नहीं। लाइक वाला सिंबल दोस्तों नीचे इस टाइप से बना हुआ वहां पे प्रेस कर दीजिएगा, और शेयर वाला दोस्तों सिंबल इस टाइप से बना हुआ यहाँ पे प्रेस करके फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास study ग्रुप हो उस ग्रुप में शेयर भी जरूर कीजिएगा। और जो दोस्त इस चैनल पर नए हैं, जिनको दोस्तों हमारे वीडियोज की डेली नोटिफिकेशन नहीं मिलती है, नीचे दोस्तों रेड कलर का इस टाइप से सब्सक्राइब लिखा हुआ दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करके दोस्तों चैनल के साथ जुड़ जाइए। और बगल में दोस्तों बेल आइकन का सिंबल बनेगा, दोस्तों ये नोटिफिकेशन बेल आइकन होता है, इसे प्रेस करके ऑन कर लेंगे तो ये ऐसे दिखने लगेगा। जब ये दोस्तों ऐसे दिखेगा तो आपको डेली सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन यानी आप तक मैसेज आएगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब और बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।